नमस्कार दोस्तों, आप सोच रहे होंगे मैं ये क्या लेके बैठा हुआ हूँ। सुबह सुबह मैं लेके बैठा हुआ हूँ, ये देखिए, ये बहुत काम की चीज़ है। ऐसे नहीं कि मैं ऐसे ही देख रहा हूँ, बहुत ही काम की चीज़ है। ये आपको घोड़े की तरह ताकत देने वाला, घोड़े जैसी ताकत देने वाला पौधा है। हो गए ना सुन के हैरान, घोड़े जैसी ताकत? जी हाँ, घोड़ा इतना ताकतवर होता है कि बिजली की जो मोटरें होती है उसकी पावर को इसके साथ कंपेयर किया जाता है। आपने सुना होगा कितने हॉर्स पावर की एचपी, एचपी मतलब हॉर्स पावर, कितने हॉर्स पावर की मोटर है, यानी दो हॉर्स पावर की छोटी मोटर होती है, वो दो घोड़ों की पावर की होती है। चार एचपी, पाँच एचपी, दस एचपी, बीस एचपी की मोटरें होती हैं बिजली की। तो घोड़े में इतना ताकत होता है कि उसको मापने के लिए इससे कंपैरिजन किया जाता है, इसको यूनिट बना दिया गया है। तो ये जो पौधा है हमें घोड़े जैसी ताकत देता है। हैरानी हो रही होगी आपको, लेकिन बिल्कुल सही सुन रहे हैं और मैं सही बता रहा हूँ कि ये घोड़े जैसी ताकत देता है। तो ये पौधा कौन सा है ये भी बताऊंगा मैं, इसको लगाने के तरीका और कैसे घोड़े जैसी ताकत देगा वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे हम। लेकिन इससे पहले मैं पहचान बता दूं। देखिए इस पौधे की पहचान क्या है। एक तो पत्ता इस तरह देखेंगे, लेकिन पत्ते से पहचान नहीं होगी। ये देखिए इसके अंदर दोस्तों एक फल लगता है और उस फल को हम ये छिलका उतारते हैं तो ये देखिए, आप लोगों ने शायद रस भरी खाई होगी, मोटे-मोटे फल होते हैं उसके, और इसी तरह से छिलका उतरता है, उसके अंदर जो है येलो कलर या ऑरेंज कलर का ये फल निकलता है। लेकिन ये क्या है, ये ऑरेंज कलर का है, बिल्कुल ही डार्क या रेड कलर कह लें, इस तरह का फल निकलता है। इसकी पहचान कर लें, ये जंगली पौधा एक तरह से होता है लेकिन गुणों से भरपूर है। इसका पत्ता, फल, डंटी और इसका जो जड़ है वो सभी काम आती हैं। लेकिन क्या है, इसके अलग-अलग यूज हैं, अलग-अलग यूजेस हैं। पत्ते का यूज़ वो करे जिनको ज़रूरत है, फल का यूज़ वो करे जिनको ज़रूरत है, इसके जड़ का यूज़ वो करेगा जिसको ज़रूरत है। ये मैं सारी चीज़ें क्लियर करूंगा, लेकिन इसका नाम पहले मैं बता देना चाहता हूँ और लगाने का तरीका। सबसे पहले पहचान मैंने बताई, इसके पत्ते देखेंगे और इसके फल से पहचान करिए कि इस तरह का जो ये देखिए ये कवर से लगे हुए हैं, कवर जैसे ही खोलेंगे तो उसमें देखिए इस तरह का फल, ये बगैर पका हुआ भी दिखा देता हूँ, ये देखिए बगैर पका हुआ कुछ ऐसे रहेगा। तो दोस्तों इसका नाम है अश्वगंधा। अश्वगंधा है ये, आपने सुना भी होगा, अश्वगंधा के कैप्सूल आते हैं, अश्वगंधा के सिरप भी आता है, लेकिन ये नेचुरल अश्वगंधा है, आप अपने घर में लगा के इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अश्वगंधा क्यों कहा गया दोस्तों? अश्वगंधा हमने पहले भी इसकी वीडियो दी, बहुत सारे लोगों ने देखा और आज हजारों लोग इसका फायदा उठा रहे हैं अपने घर में लगा करके। इसकी बीमारियों से भी निजात दिलाता है और शक्ति शरीर की जो है स्फूर्ति बढ़ाता है। तो हजारों लोग इसका फायदा उठा रहे हैं।
काफ़ी लोगों का डिमांड था कि एक बार दोबारा बना दें, तो इसलिए मैं बना रहा हूँ ताकि बाकी अब हज़ारों ने उठाया, अब लाखों लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें। तो अश्वगंधा क्यों कहते हैं, इसका एक पत्ता आप तोड़ेंगे, पहचान देखिए, एक पत्ता तोड़ा हमने और इसको थोड़ा सा मसल के सूंघेंगे तो इसमें अश्वगंधा मतलब संस्कृत में अश्व का मतलब होता है घोड़ा और गंधा मतलब गंध यानी कि स्मेल। तो घोड़े जैसी स्मेल इसमें से आती है। जहाँ घोड़ा बंधा होता है वहाँ जाएंगे और इस पत्ते की स्मेल सूंघेंगे, दोनों सेम मिलेगा। तो अश्वगंधा इसीलिए इसको कहा जाता है। ये क्लियर हो गया, I hope पहचान क्लियर हो गई, पत्ते क्लियर हो गए। अब आते हैं हम लगाने की बारी कि ये एक जंगली पौधा होता है दोस्तों, और नेचर ने हमें एक बहुत बढ़िया बूस्टर दिया है, नेचुरल बूस्टर, लेकिन हम सब इससे अलग हो गए। हम कैप्सूल गोलियों पे आ गए हैं, टॉनिक सिरप पे आ गए हैं, जंक फूड पे आ गए हैं। तो ये अगर स्वस्थ रहना है तो ये घर में लगा लें, और इसका यूज़ भी बताता हूँ। सबसे पहले लगाने का तरीका बताते हैं। ये पौधे हमारे पास अवेलेबल हैं, अगर आपको आसपास मिलता है, मैंने पहचान बता दी है, सड़क किनारे कहीं भी मिल सकता है, आप वहाँ से ले सकते हैं। नहीं है आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे व्हाट्सएप करके इसको मंगवा सकते हैं। इसके सीड्स भी हम देते हैं और प्लांट्स भी। तो ये देखिए लगाने का जो तरीका है, इसका भी मेडिसिनल वैल्यू है, जंगली पौधा है, बहुत ज़्यादा इसकी केयर की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन एक नॉर्मल मिट्टी में इसको आप लगा सकते हैं। और इंडिया के हमारे हर कोने में हो सकता है, वहाँ सिर्फ नहीं होता जहाँ पे बर्फ़ पड़ती है, ठंडा वेदर रहता है, मतलब कि बिलो ट्वेंटी डिग्री टेम्परेचर होगा, बिलो फिफ्टीन डिग्री होगा, वहाँ नहीं होगा, बाकी सब जगह पे ये हो सकता है। और ये सालों साल चलने वाला पौधा है, कोई सीजनल नहीं है। ये दस दस साल तक एक ही जगह बढ़ता रहता, बढ़ता रहता, बढ़ता रहता है। तो ये देखिए लगाने का सिंपल सी मिट्टी हम लेंगे और इसमें थोड़ा सा न्यूट्रिशन देंगे ताकि इसके पत्ते अच्छे हों। और फिर एक बात क्लियर कर दूं कि जो भी पौधा ये लगाते हैं मेडिसिनल, उसमें आप कोई केमिकल फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल ना करें। इसमें देखिए नेचुरल हमने ये लिया है, देखिए इस गमले में दस इंची के गमले में लगाने जा रहे हैं इसको। और इसके लिए हम क्या करेंगे, चार मुट्ठी हम लीफ कंपोस्ट लेते हैं इसमें। ये देखिए ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, चार मुट्ठी हम लीफ कंपोस्ट ले रहे हैं और तीन मुट्ठी हम ये देखिए कैल्शियम पाउडर, जो कि इसकी स्ट्रेंथ को बरकरार रखेगा। स्ट्रेंथ मतलब पौधा दे खड़ा रहेगा तभी इसकी नंबर ऑफ ब्रांचेज निकलेंगी, और ये हेल्दी है तभी हमें हेल्थी बनाएगा। तो ये देखिए ये हमने इसमें मिला लिया, कुछ नहीं और डालने की ज़रूरत है। ये दो चीज़ें आप हम इसमें डालेंगे और इसको इस्तेमाल में लेंगे। अब बहुत सारे लोग दोस्तों ये बोलते हैं कि हम गोबर खाद नहीं यूज़ कर सकते, नहीं कर सकते हैं, वर्मी कंपोस्ट नहीं कर सकते हैं। बिल्कुल करिए, कोई दिक्कत नहीं है, मैं बताता हूँ इसकी जगह आप कर सकते हैं। लेकिन क्या न्यूट्रिशन वैल्यू जो है, जो न्यूट्रिशन वैल्यू इसके अंदर है वो नहीं मिलती दूसरे खादों में, जो हमारे इस लीफ कंपोस्ट में। लीफ कंपोस्ट के अलग अलग पत्ते हैं, आपके पास अगर आसपास पत्ते हैं, जैसे इन दिनों पतझड़ का सीजन चल रहा है तो हमारे चैनल पे इसको बनाने की विधि भी दी गई है। उसके खाद को आप बना सकते हैं और उसका इस्तेमाल करके 100 परसेंट न्यूट्रिशन अपने प्लांट को दे सकते हैं। तो देखिए हमारी मिट्टी बनके तैयार है। अब इस गमले में लगाने से पहले क्या करना है, ये होल ज़रूरी है। होल के ऊपर ये टिपरी हम ये रख रहे हैं, टिपरी रख दिया हमने और इसमें हम मिट्टी ऐसे भर लेंगे। देखिए कितनी कितनी मिट्टी भरनी है वो भी मैं बता देता हूँ आपको, देखिएगा। ये देखिए इतनी मिट्टी भर के हम इसको रख के देखेंगे, थोड़ा सा नीचे है, थोड़ी सी मिट्टी और डाल लेंगे। अब ठीक है, इसकी थैली को निकाल के ये देखिए, ये हमने ऐसे रखा और थोड़ा सा जो लीफ कंपोज है इसकी हम चारों साइड डाल देंगे ताकि इसका जो न्यूट्रिशन वैल्यू है पूरी मिले और पौधा फटाफट इंक्रीज हो। क्योंकि इसका जो इस्तेमाल करने वाले हैं हम, इसका बढ़ेगा तभी इसका इस्तेमाल होगा, क्योंकि सबसे पहला इस्तेमाल मैं बताने वाला हूँ आपको वो पत्तों से। पत्तों को कैसे इस्तेमाल करना है, कौन से लोग इस्तेमाल कर सकते हैं और कौन से लोग नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं, ये सारी जानकारी मैं डिटेल में देने वाला हूँ ताकि आप इसका इस्तेमाल करके सदा हष्ट पुष्ट और जवान बने रहें और अपने प्रियजनों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा हँसी खुशी भरा पल बिता सकें। तो इसीलिए मैं ये सीरीज़ लेके आता हूँ ताकि आपको मेडिसिनल पौधों का, नेचुरल पौधों का पता लग सके। तो देखिए दोस्तों, ये हमने भर दिया इसमें और बहुत ज़्यादा खाली जगह नहीं छोड़नी है आपने, इतना खाली छोड़ा। इसमें लगभग हम आधा लीटर पानी ये डाल देंगे और पानी बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए होती है, ना बहुत कम चाहिए होती है, दरमियाना सा पानी रखना है आपने, जब सूखे तभी डालना है। बहुत ज़्यादा पानी डालेंगे तो पौधा मर भी जाएगा, क्योंकि जंगली पौधा बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं होती है, बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। अब आते हैं दोस्तों, हमने लगा दिया, गुड़ाई करेंगे और पत्ते बढ़ेंगे। अब आते हैं हम दोस्तों किसके ऊपर, इसके यूजेस, क्योंकि घोड़े जैसी ताकत देने वाली चीज़ है तो यूज़ तो पता होना चाहिए हमें। सबसे पहले हम आते हैं इसके पत्ते के ऊपर। ये जो पत्ता देख रहे हैं हरा हरा, इसके चार पत्तों का इस्तेमाल आपने खाली पेट सुबह करना है। कितने? चार पत्ते। चार पत्ते खाली पेट सुबह खाएंगे और आप एक हफ्ते खाने के बाद अपने आप को पूरा एनर्जेटिक महसूस करेंगे। लेकिन इसमें क्या है दोस्तों, कई लोग कहते हैं लेडीज़ को नहीं खाना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है, सभी खा सकते हैं। लेकिन अवॉइड किनको करना चाहिए, जिनको हाई बीपी की शिकायत है वो इसका इस्तेमाल कम करें। चार पत्ते की जगह दो पत्ते, एक पत्ते खा सकते हैं या ना खाएं। जिनको हाई बीपी है वो ना खाएं। दूसरा क्या है, कि बाकी लोग खा सकते हैं। हाई बीपी वालों के लिए और जो प्रेग्नेंट हैं उनके लिए थोड़ा अवॉइड करने के लिए बोला जाता है। बाकी लोग इसको खा सकते हैं चार पत्ते को, और एक हफ्ते में आपको इसका रिजल्ट महसूस हो जाएगा। अगर बीमारियों की बात करें तो ताकत तो देता ही देता है। अगर थायराइड है तो उसको कंट्रोल करेगा। अगर शुगर है तो आपने छः महीने इसको रेगुलर इस्तेमाल कर लिया, आपका शुगर नेचुरल तरीके से कंट्रोल हो जाएगा, बिना किसी दवाई के कंट्रोल हो जाएगा। लेकिन अगर आपकी दवाई चल रही है तो धीरे धीरे दवाई खाते रहिए, इसको भी इस्तेमाल करिए, धीरे धीरे दवाई को कम करें, इसको बढ़ा लें, तो आपका शुगर जो है कंट्रोल हो जाएगा। तो ये बहुत सारी और भी बीमारियां, थायराइड है, अस्थमा है, इन सभी चीज़ों में काम करता है। अश्वगंधा अपने आप में एक नेचुरल बूस्टर है और बीमारियों को भी कंट्रोल करता है। तो ये तो पत्ते का यूज़ हो गया। अब हमने बताया कि इसके बीज का, इसके बीज का भस्म बनाते हैं जो कि खांसी में और बहुत सारे चीज़ों में और काम आता है। अब बात करते हैं इसके डंठल, इसके जड़ की। इसके जड़ में बहुत बढ़िया गुण होता है। जो लोग पतले हैं, चाहते हैं कि हमारे शरीर पे जो है स्किन मतलब मांस नहीं है, या थोड़ा सा फैट चाहते हैं कि थोड़ा शरीर जो है अच्छा बने, तो उसके लिए इसके जड़ का पाउडर जो है उसको रात भर भिगो के पी सकते हैं। और वो स्टूडेंट भी पी सकते हैं जो अपनी यादाश्त कम रखते हैं, पढ़ाई में याद कम रहता है या थोड़ी सुस्ती महसूस करते हैं, तो उनको जो है एनर्जेटिक लाने के लिए इसके जड़ का जो पाउडर होता है, पुराना पौधा हो जाएगा जब साल दो साल का, तो इसका जड़ निकालना है, उसको सुखा के धो के और सुखा के पीस के पाउडर बना लेना है। एक चम्मच पाउडर रात को पानी में भिगोना है, सुबह एक चम्मच शहद मिला के उस पानी को पी लेना है। आप देखेंगे पूरे दिन ऐसे के ऐसे रहेंगे स्टूडेंट जो हैं जिनको थकान होती है। एथलीट जो वर्क ज़्यादा करते हैं, जिनको मतलब एनर्जी की ज़्यादा ज़रूरत होती है, उसके लिए भी ये बहुत बढ़िया नेचुरल है। जो आप ये प्रोटीन और ये वो चीज़ें खाते हैं सप्लीमेंट, वो सप्लीमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस नेचुरल पौधे से आपको वो सारी स्ट्रेंथ मिलने वाली है दोस्तों। तो देखिए इतने सारे गुण छुपाए हुए ये पौधा है और जंगलों में यहाँ वहाँ भटक रहा होता है। चिड़िया को पता है, चिड़िया इसके फल को खाती है, वो कभी बीमार नहीं पड़ती, स्वस्थ रहती है। लेकिन हम लोग इन सब चीज़ों से दूर हो गए हैं, इसीलिए इतनी बीमारियां हैं। तो दोस्तों आज ही इस पौधे को लगा लें। इससे रिलेटेड जो खाद है या बीज है, पौधे हमारे पास अवेलेबल हैं। इसके लिए आप दिए गए number triple nine six nine two eight five one seven पर व्हाट्सएप कर सकते हैं और इसको मंगा करके अपने घर में लगा सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।